Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का स्वागत है। BPSC की भर्ती को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है, जिसमें पटना हाई कोर्ट ने BPSC को सहायक शिक्षक बहाली के लिए संगीत के छात्रों का ऑनलाइन आवेदन मंजूर करने का निर्देश दिया है। जस्टिस राजीव रंजन प्रसाद ने रघुनंदन ठाकुर और अन्य की याचिका पर की सुनवाई। यानी कि जो संगीत के छात्र थे, उन्होंने कोर्ट में केस किया हुआ था कि उन्हें भी इस बहाली में मौका दिया जाए। और जैसे ही अब आवेदन की अंतिम तिथि है तो उधर दूसरी साइड देखा जाए तो यहाँ पर पटना हाई कोर्ट ने संगीत के छात्रों को मंजूरी दे दी है कि वे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब देखना ये है कि ये जो उन्हें मंजूरी पटना हाई कोर्ट से मिली है, उधर BPSC की अंतिम तिथि 19 जुलाई 2023 को पूर्ण हो चुकी है। अब तो केवल केवल वो आवेदन रह गए हैं जो कि लेट फीस पर भरे जाएँगे। अब इनका क्या किया जाएगा? क्या संगीत के छात्रों के लिए अलग से ऑनलाइन सिर्फ इन्हीं के लिए ओपन किया जाएगा या फिर से BPSC की तारीख को पूरी को बढ़ाया जाएगा? यह देखना होगा कि अब इस क्षेत्र में सरकार और शिक्षा मंत्री मिलकर क्या फैसला लेते हैं, क्योंकि यह जो मंजूरी है वह पटना हाई कोर्ट से दी गई है। और ये सब हम अच्छे प्रकार से जानते हैं कि जब हाई कोर्ट से कोई निर्णय आता है तो वह सभी को मान्य होता है, चाहे उसमें कोई सरकार हो या आम नागरिक हो, वह सभी के लिए मान्य होता है। क्योंकि संगीत के जो पोस्ट है वो टेन प्लस टू में BPSC की वैकेंसी में शो भी की हुई है, यानी उसमें दर्शाया हुआ है जब संगीत की जो वहाँ पर पोस्ट है। तो जब संगीत की पोस्ट है और छात्र भी हैं और उन्होंने इसी चीज़ को संज्ञान में लेते हुए कोर्ट में इस रिट को डाला था और उधर पटना हाई कोर्ट ने भी उसको मंजूरी दे दी है। तो अब देखते हैं कि इस पर जल्दी ही कोई नई चीज़, कोई नई अपडेट सुनने को मिलती है या क्या किया जाएगा। यह सब हम सब के लिए एक नया टॉपिक हो गया है कि अब इस पे क्या फैसला लिया जाएगा। जैसे ही कोई अपडेट आता है तो तुरंत हम आपको बताएँगे, क्योंकि जैसे तैसे BPSC का फाइनल होके सभी अभ्यर्थी एकजुट होके अपनी तैयारी का मन बना लिए थे, लेकिन अब फिर से एक लग रहा है कि बीच में कोई रोड़ा है या नहीं है, क्योंकि देखो मौका तो उन संगीत के छात्रों को भी मिलना चाहिए। अब केस का मामला था, अब उसका निर्णय अब आया है तो देखते हैं होना क्या है।
वीडियो को अंत तक देखने के लिए मेरे सभी व्यूअर्स को thank you and thanks for watching. और अगर आप में से कोई ऐसा है कि जो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन प्रेस करें। Once again thank you and thanks for watching.